चलिए शुरू करते हैं, औरंगज़ेब के बारे में शुरू करते हैं। तो चलिए औरंगज़ेब के बारे में पढ़ते हैं मेरे दोस्त, आराम आराम से आप स्पीड कर लेंगे video को, ठीक है। जिन्हें स्पीड करके video देखने का मन है वो स्पीड कर लेंगे, जिन्हें नहीं वो आराम से देखेंगे। औरंगज़ेब के बारे में, औरंगज़ेब का oneliner फटाफट खत्म करते हैं। जहांगीर तक हो गया था, बाबर का हो गया है, बाबर का हो चुका है मेरे दोस्त, हुमायूं का हो चुका है, अकबर का हो चुका है और आपका जहांगीर का और शाहजहां का हो गया है। अंतिम जो है फेमस प्रसिद्ध जो है मुगल वंश का जो कहिए एक तरह से जो है औरंगज़ेब है। उसके बाद तो छोटे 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 पार्ट में थे, बहुत सारे मुगल जो है वंशज थे, डीएनए थे, लेकिन औरंगज़ेब तक जो है अंग्रेज़ों का जो है आक्रमण नहीं हुआ था भारत में, मतलब हिम्मत नहीं थी कि टक्कर ले सके, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। औरंग-, औरंगज़ेब सर्वप्रथम गद्दी पर कब बैठा, यह प्रश्न बहुत बार पूछता है और बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बताइए कि औरंगज़ेब जो है गद्दी पर कब बैठा, तो 31 जुलाई सोलह सौ अंठावन ईस्वी में बैठा था, याद रखिएगा सोलह सौ अंठावन ईस्वी मतलब 1658 में ये बैठ गया था गद्दी पर, ठीक है। इसका औरंगज़ेब का बताइएगा दूसरा जो है, औरंगज़ेब का दूसरा सबसे बड़ा राज्याभिषेक कब हुआ, तो 31 जून sixteen fifty nine, sixteen fifty nine में, मतलब एक साल बाद हो गया था, याद रखिएगा जून, जून में हुआ था सोलह सौ उनसठ ईस्वी में, याद रखेंगे, ठीक है। आगे सवाल बनता है कि औरंगज़ेब की माता का क्या नाम था, मतलब औरंगज़ेब जो है औरंगज़ेब की माँ का नाम क्या था, तो याद रखिएगा मुमताज महल नाम था। क्या नाम था औरंगज़ेब की माँ का नाम क्या था, तो याद रखिएगा मुमताज नाम था, याद रखेंगे, ठीक है। औरंगज़ेब के गुरु जो है, औरंगज़ेब के गुरु थे कौन थे, तो याद रखिएगा मीर मोहम्मद हकीम थे, याद रखिएगा मीर मोहम्मद हकीम थे जो कि औरंगज़ेब के गुरु थे, याद रखेंगे। आगे सवाल बनता है औरंगज़ेब ने प्रथम युद्ध किसके विरुद्ध लड़ा था, बताइएगा औरंगज़ेब ने प्रथम युद्ध जो है किसके विरुद्ध लड़ा था, तो याद रखिएगा ओरछा के जुझार सिंह से, याद रखिएगा ओरछा के जुझार सिंह से लड़ा था, याद रखिएगा औरंगज़ेब, ठीक है। औरंगज़ेब ने असम जीतने का कार्य किसे सौंपा था, मतलब जो है औरंगज़ेब जो था वो बोला था कि असम को जीत के आइए, तो किसे सौंपा, तो मीर जुमला को सौंपा था, याद रखिएगा मीर जुमला को आप पढ़े होंगे शाहजहां के समय, ठीक है। तो बताइएगा औरंगज़ेब ने असम जीतने का जो है किसे सौंपा, तो मीर जुमला को सौंपा था, याद रखेंगे। अब ये सवाल बहुत अच्छा है, पोरबंदर की संधि, पोरबंदर की संधि बताइए सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था, किसके बीच हुआ था। देखिए पोरबंदर की संधि डेट याद रखिएगा सोलह सौ पैंसठ मतलब सिक्सटीन सिक्सटी फाइव, ठीक है। किस, किसके बीच हुआ, तो याद रखिएगा शिवाजी एवं जयसिंह के बीच हुआ था। तो इसी के समय हुआ था, औरंगज़ेब के समय ही हुआ था कि मतलब शिवाजी एवं जयसिंह, जयसिंह जो था औरंगज़ेब के तरफ से था और शिवाजी तो थे ही मराठा, ठीक है। तो पुरंदर की संधि जो है सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था, शिवाजी और जयसिंह के बीच हुआ था। आगे चलते हैं, आगे है कि मंदन, मंदना, ठीक है, मन, मंद नना जो होता है और अकनना, उस समय उधर का था जगह, ठीक है, एक तरह से मंदना, मंद नना और अकनना, ठीक है। गोलकुंडा के किस शासक के मंत्री थे? बताइएगा। ये दोनों जो थे गोलकुंडा के किस शासक के मंत्री थे? तो याद रखिएगा अबुल हसन के शासक थे, याद रखिएगा, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है, ये इसलिए मैंने बता दिया। बताइएगा आगे, शिवाजी को कैद कर कहाँ रखा था? तो कौन कैद किया था? तो औरंगजेब कैद कर लिया था शिवाजी को। तो कहाँ रखा था? तो जयपुर के भवन में कैद कर लिया था। किसके भवन में? तो जयपुर के भवन में कैद कर लिया था। आगे है भरतपुर राजवंश की नींव किसने डाली? बताइएगा भरतपुर राजवंश की नींव जो है किसने डाली? तो चुरा, चुर, चुरामन ने डाली थी, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे कि भर-, भरतपुर राजवंश की नींव किसने डाली, तो चुर-, चुरामन ने डाली थी, याद रखिएगा, याद रखेंगे, ठीक है। गुरु तेग बहादुर की हत्या किसने कराई? तो याद रखिएगा गुरु तेग बहादुर की हत्या औरंगजेब ने कराई थी। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न बनता है, याद रखिएगा, ठीक है। सिख गुरु तीन, तीन सिख गुरु थे, तीनों मुगल से फाइट किए थे, तीन चार जो हैं, जिसमें आप बताइएगा, मैंने बता चुका हूँ। बताइएगा पहुल, पहुल प्रणाली जो होता है किसने आरंभ की? तो याद रखिएगा गुरु गोविंद सिंह ने आरंभ की थी, याद रखिएगा पहुल प्रणाली, याद रखेंगे, ठीक है। आगे सवाल है कि गुरु गोविंद सिंह कौन सा ग्रंथ का संकलन किए? बताइएगा, बताइएगा गुरु गोविंद सिंह जो थे कौन सा ग्रंथ का संकलन किए? तो दसवें पातशाह का जो है संकलन किए थे। कितने? तो दसवें, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, औरंगजेब के समय हिंदू म-, जो है मनसबदारी की संख्या लगभग कितनी प्रतिशत थी? तो याद रखिएगा तैंतीस प्रतिशत थी, याद रखेंगे। औरंगजेब के समय जो है हिंदू मनसबदारियों की संख्या जो है लगभग कितनी थी? तो तैंतीस प्रतिशत थी, याद रखेंगे। औरंगजेब की मृत्यु कब हुई? तो फरवरी सत्रह सौ सात ईस्वी में, ठीक है, ओके। आगे बताइएगा किसे दौलताबाद स्थित जो फकीर बुरहानुद्दीन का जो की कब्र है के अहाते में दफनाया गया, मतलब वहाँ दफनाया गया तो औरंगजेब को दफनाया गया था। तो कहाँ दफनाया गया? तो दौल-, दौलताबाद में। बस इतना ही प्रश्न पूछेगा, ज़्यादा नहीं, ठीक है। आगे सवाल बनता है कि औरंगजेब जो है, औरंगजेब ने अपने शासक जो है अपना शासन का आधार बनाया था, ठीक है। औरंगजेब ने अपने शासन का आधार जो है किसे बनाया था? तो याद रखिएगा कुरान को अपना आधार बनाया था शासन का, याद रखिएगा। औरंगजेब ने जजिया कर कब लाया? मतलब जजिया कर जो समाप्त हुआ था उसे फिर वापस लाया था औरंगजेब, ये सवाल बनता है। तो याद रखिएगा 1679 में, याद रखेंगे सोलह सौ उनासी में लाया था, याद रखेंगे सोलह सौ उनासी में बात करते हैं, सोलह सौ उनासी में ये लाया था, याद रखेंगे, ठीक है। आगे सवाल बनता है आपका कि बनारस, ठीक है, बनारस के विश्व, विश्वनाथ मंदिर जो है, बनारस के विश्वनाथ मंदिर और मथुरा के केशव राय मंदिर किसने तोड़वाया? ठीक है, तो याद रखिए बनारस का जो विश्वनाथ मंदिर था आपका और मथुरा के केशव राय मंदिर का किसने तोड़वाया था? तोड़वा दिया था, तो औरंगजेब ने तोड़वाया था सोलह सौ उनहत्तर में, ठीक है, उनहत्तर में तोड़वा दिया था, याद रखिएगा, ठीक है, सिक्सटीन सिक्सटी नाइन में, सिक्सटीन सिक्सटी नाइन में तोड़वा दिया था, याद रखिएगा। कौन मंदिर? तो बनारस के विश्वनाथ मंदिर और मथुरा के केशव राय मंदिर को, ठीक है। शिवाजी ने मुसलमानों को, ठीक है, सॉरी, शिवाजी ने मुगलों को किस संधि के द्वारा किलों को सत्तांतरित किया? याद रखिएगा। तो पुर-, पुरंदर का जो युद्ध हुआ था ना, आप देखे थे जयसिंह और शिवाजी, तो जयसिंह जो था औरंगजेब की तरफ से लड़ रहा था, ठीक है, और आपका जो शिवाजी थे वो आपके जो है पु-, अ, मतलब अकेले लड़ रहे थे, मराठा की तरफ से लड़ रहे थे, मराठा का जो लीडर थे वो खुद थे। तो पुरंदर का युद्ध में तो उसमें क्या हुआ था कि शिवाजी ने मुगलों को जो है ना, जो पुरंदर की जो संधि के द्वारा जो है किलों को सत्तांतरित किया था, ठीक है, सत्तांतरित किया था, मतलब एक तरह से संधि में हुआ था और क्या। चलिए आगे चलेंगे, ठीक है, आगे की ओर चलते हैं। चलिएगा आगे प्रश्न है कि किस मुगल बादशाह को आलम जो है आलमगीर कहा जाता था? तो औरंगजेब को कहते थे आलमगीर, याद रखिएगा। किस मुगल बादशाह को जिंदा पीर कहा जाता था? औरंगजेब को कहते थे मेरे दोस्त, याद रखिएगा। किस बादशाह के अंतर्गत मुगल सेना में सर्वाधिक हिंदू सेनापति थे? तो याद रखिएगा औरंगजेब के श-, मतलब समय में थे, याद रखिएगा, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे है किस सिख गुरु की मृत्यु के लिए औरंगजेब जिम्मेदार था? तो गुरु तेग बहादुर की मृत्यु के लिए जिम्मेदार था, याद रखिएगा। ये सब oneliner है, पढ़ते चलेंगे। आगे है धर्मत का जो है युद्ध हुआ था अप्रैल 1658 में, जो कि आपको सोलह सौ अंठावन में किनके बीच लड़ा गया था? औरंगजेब और दारा शिकोह के बीच लड़ा गया था, दोनों भाई भाई में लड़ाई हो गया था, है ना। आगे सवाल बनता है, आगे सवाल क्या है बताइएगा कि औरंगजेब ने अपने पिता को किस किले में नज़रबंद कर दिया था जहां उसकी मौत हो गई थी? तो याद रखिएगा आगरा के किला में जो है नज़रबंद कर दिया था। बताइएगा औरंगजेब के पिता का क्या नाम है, आप बताएंगे, ठीक है। जिस प्रकार स्पेन में फोड़े, ठीक है, जिस प्रकार स्पेन के फोड़े ने नेपोलियन को बर्बाद किया, उसी प्रकार दक्कन के फोड़े ने औरंगजेब को, यह युक्ति किस इतिहासकार की है बताइएगा। मतलब कहने का मतलब है कि ये कोई इतिहासकार हैं जो बोल रहे हैं कि जिस प्रकार स्पेन का फोड़े ने नेपोलियन को बर्बाद कर दिया था, मतलब उसका एक तरह से घमंड कहिए जो कहिए, उसी प्रकार दक्कन के जो लोभ इसको फोड़े जो है औरंगजेब को मतलब समझिए क्या करेगा, बर्बाद करेगा। तो क्या, तो जदुनाथ सरकार की, ठीक है, किसने बोला था? जदुनाथ सरकार, ठीक है। आगे चलेंगे, जागीर जो है जागीरदारी जो होता था, जागीरदारी संकट सर्वप्रथम किस मुगल बादशाह के शासनकाल में उत्पन्न हुआ था? तो याद रखिएगा औरंगजेब के शासनकाल में ही हुआ था, याद रखेंगे। औरंगजेब ऐतिहासिक ग्रंथ नुरखा ए दिलकुशा, ठीक है, नुरखा ए दिलकुशा के रचनाकार थे, बताइएगा रचनाकार था किस, कौन थे रचनाकार ये बताइएगा। औरंगजेब के ऐतिहासिक जो ग्रंथ था, ऐतिहासिक ग्रंथ नुरखा ए दिलकुशा के रचनाकार कौन थे? तो भीमसेन सक्सेना कायस्थ, याद रखिएगा कायस्थ थे, नाम इनका भीमसेन सक्सेना, याद रखिएगा ऐसे, ठीक है। आगे चलेंगे, आगे प्रश्न है कि औरंगजेब ने बीजापुर की विजय कब की थी? तो याद रखिएगा सोलह सौ छियासी ईस्वी में बीजापुर पे विजय किया था, याद रखिएगा सिक्सटीन एटी सिक्स में, याद रखिएगा।
कौन सा विदेशी यात्री अंग्रेज के समय में भारत आया था? तो निकोलो मन-, मनुची, याद रखिएगा मनुची तो नाम है, निकोलो मनुची, निकोलो मनुची जो था औरंगजेब के समय विदेशी एक आया था यात्री, याद, ठीक है। औरंगजेब का उत्तराधिकारी कौन हुआ? तो याद रखिए बहादुर शाह प्रथम जो था वो आपका हुआ था औरंगजेब का उत्तराधिकारी, ठीक है। औरंगजेब जो था, औरंगजेब ने मीर जुमला को किसका गवर्नर नियुक्त किया? तो बंगाल का गवर्नर जनरल नियुक्त किया था, गवर्नर जनरल ने गवर्नर नियुक्त किया था, याद रखिएगा। आगे है उत्तराधिकारी ने युद्ध के समय औरंगजेब सूबेदार था, कहाँ का? तो दक्कन का, याद रखिएगा। औरंगजेब के विरुद्ध किस राजपूत सरदार ने बगावत कर दी? याद रखिएगा दुर्गा, दुर्गादास राठौर ने जो है बगावत कर दी थी, याद रखिएगा। दिल्ली के लाल किला में मोती मस्जिद का निर्माण जो है किया, किया था तो औरंगजेब ने किया था, मतलब लाल किला में ही मोती मस्जिद का निर्माण करवाया था औरंगजेब ने, याद रखिएगा। आगे है मुगल सम्राट औरंगजेब कौन सा वाद्य यंत्र बजाते थे? मतलब बजाता था, बताइएगा, वीणा बजाता था, याद रखिएगा। दक्षिण में किसके शासन काल में जो है, किसके शासन में मुगल साम्राज्य तमिल राज्य क्षेत्र तक फैल गया? तो औरंगजेब के समय में ही तमिल राज्य तक फैल गया था मुगल वंश। औरंगजेब ने दक्षिण में कौन कौन से दो राज्य बीजापुर और गोलकुंडा, बीजापुर और गोलकुंडा जो है दो राज्य जीता था, याद रखिएगा, विजित किया था। आगे सवाल है कि किस मुगल शासक का दो बार राज्याभिषेक हुआ? तो औरंगजेब का हुआ था, याद रखेंगे। आगे चलेंगे, औरंगजेब ने मुगलों के दक्षिणी सूबों की राजधानी जो है किसे बनाया? तो औरंगजेब, औरंगाबाद को बनाया था, सॉरी, औरंगजेब ने मुगलों के दक्षिणी सूबों की राजधानी औरंगाबाद को बनाया था, याद चलेंगे, औरंगाबाद को बनाया था, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, भारत में, भारत में बीबी का मकबरा स्थित है औरंगाबाद में, याद रखिएगा, बीबी का मकबरा याद रखेंगे। भारत में औरंगजेब जो था, उत्तर भारत में औरंगजेब के विरुद्ध प्रथम संगठित विद्रोह किया गया, जाटों के द्वारा किया गया था, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, आगे प्रश्न है सोलह सौ उनहत्तर, ठीक है, मतलब सिक्सटीन सिक्सटी सिक्सटी नाइन ईस्वी में मथुरा के जाटों ने किसके नेतृत्व में, किसके नेतृत्व में औरंगजेब के विरुद्ध विद्रोह किया था? तो गोकुल के मतलब नेतृत्व में किया था, याद रखिएगा, मथुरा के जाटों ने गोकुल के विद्रोह में, ठीक है। आगे है सवाल कि किस मुगल बादशाह ने मरते वक्त कहा था कि मैं अकेला आया था और अकेला जा रहा हूँ? औरंगजेब, ठीक है। आगे चलेंगे, किस मुगल बादशाह को दरवेश और जिंदा पीर के नाम से पुकारा जाता है? तो औरंगजेब को पुकारते हैं मेरे दोस्त। आगे चलेंगे, आगे चलेंगे, आगे क्वेश्चन है कि शा, शाकी मुस्तैद, ठीक है, साकी मुस्तैद खां की रचना जो है, खां की रचना जो है, रचना का नाम बताइए। तो याद रखिएगा माशीर, माशीर, माशीर ए आलमगीर को किसने मुगल राज्य का जो है गजेटियर की संज्ञा दी, बताइएगा। तो याद रखिएगा जादूनाथ सरकार ने दिया था, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखेंगे।
आगे सवाल है कि मुगल काल में, याद रखिएगा मुगल काल में मंत्रिपरिषद को क्या कहा जाता था? तो याद रखिएगा विजारत, याद रखिए विजारत कहते थे मंत्रिपरिषद को। मुगल सम्राट किस दिन अपना कचहरी लगाते थे? तो याद रखिएगा बुधवार को लगाते थे। आगे चलेंगे, फ्रांसीसी यात्री वर्नियर औरंगजेब के थे? तो याद रखिएगा चिकित्सक था। याद रखिएगा फ्रांसीसी यात्री जो वर्नियर था औरंगजेब का जो है चिकित्सक था, मतलब डॉक्टर था, याद रखिएगा। चलिएगा आगे की ओर, आगे चलेंगे। आगे प्रश्न है कि औरंगजेब द्वारा चलाए गए चलाए जिहाद का अर्थ क्या था? तो दार उल इस्लाम, याद रखिएगा दार उल इस्लाम था जिहाद का अर्थ, याद रखिएगा। आगे सवाल बनता है, आगे सवाल क्या था कि मुगल काल में, मुगल काल में शरीयत के विरुद्ध कार्य करने वाले को कौन रोकता था? तो याद रखिएगा मुहतसिब, याद रखिएगा मुहतसिब नाम है इसका, ठीक है, मुहतसिब रोकता था, याद रखेंगे। आगे सवाल है कि मुगल कालीन अर्थव्यवस्था का आधार क्या था? तो चांदी का रुपया, याद रखेंगे। मुगल शासकों की राजभाषा क्या थी? फारसी हो गई थी, याद रखिएगा फारसी ही था। मुगल कालीन भारत में राज्य की आय पर प्रमुख स्रोत क्या था? तो भू राजस्व था, याद रखिएगा, ठीक है, ये सब इंपॉर्टेंट है, जान लीजिए। आगे क्या था कि मुगल काल में इनाम भूमि, ठीक है, मुगल काल में इनाम भूमि किसे दी जाती थी? तो विद्वान और धार्मिक व्यक्तियों को दी जाती थी, याद रखिएगा। आगे चलेंगे, आगे है कि मुगल शासकों ने जो है, मुगल शासकों में सर्वाधिक विद्वान शासक कौन थे? तो दारा शिकोह था, विद्वान शासक था, याद रखिएगा, लेकिन मृत्यु कर देता है औरंगजेब, मार देता है। हस्तांतरण के लिए आरक्षित भूमि को मुगल काल में क्या कहा जाता था? तो पैवाकी या पायवाकी कहते थे, याद रखिएगा। कौन सा मकबरा द्वितीय ताजमहल कहा जाता था? तो बीबी का मकबरा जो औरंगाबाद में है उसे कहा जाता था, याद रखिएगा। मुगल काल में बंदरगाहों में से किसको बाबुल मक्का या मक्का द्वार जो है कहा जाता था? तो सूरत को कहते थे, याद रखिएगा। आगे सवाल है कि मुगल स्थापत्य कला के संदर्भ में पिट्रा ड्यूरा का अर्थ क्या है? पिट्रा ड्यूरा का अर्थ है कि संगमरमर के पत्थर पर जवा जवाहरात से की गई जड़त्व को कहते थे, याद रखिएगा। आगे प्रश्न है कि मुगल काल में, मुगल काल को कौन सी इमारतें जिसमें पिट्टा ड्यूरा का प्रयोग हुआ? तो याद रखिएगा एतमाद जो संगमरमर होते थे, जिससे संगमरमर पे कहिए कि गहने का या जो कहिए होता था कि पत्थरों का जवाहरात होते थे, तो एतमाद उद और दौला का मकबरा जो है प्रयोग हुआ था, याद रखेंगे। तो चलेंगे आज के लिए इतना ही रखते हैं, आगे फिर चलेंगे आपको जो है लास्ट कल होगा आपका मुगल काल का समापन और उसे वीकली आपको दे दिया जाएगा। उसके बाद चलेंगे गुप्त वंश, फिर या दिल्ली सल्तनत से एक चैप्टर शुरू होंगे। और सात संग्रह का video आने में थोड़ा सा देर होगा मेरे दोस्त, क्योंकि मैंने कल अपडेट दिया था कि कुछ घटनाओं के कारण थोड़े से लेट चलेंगे, ठीक है। लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक कीजिएगा और गलतियों को क्षमा करिएगा। चलते हैं, बाय बाय।